हेलो फ्रेंड्स, आज की डेट है 24 APRIL 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला आर्टिकल लोकसभा चुनाव से संबंधित है। लोकसभा चुनाव में अभी पहले चरण में 102 सीटों पर मतदान हो चुका है। अभी इस मतदान में एक चीज़ नोटिस की गई है। क्या चीज़ नोटिस की गई है कि लोगों की भागीदारी है ना, वोटिंग परसेंटेज, उसमें कमी आई है पिछले सालों की तुलना में। इस बार जो वोटिंग हुई उसमें कमी देखी गई है। क्या रीजन हो सकते हैं इसके लिए? रीजन ये है कि जनता का एक तो चुनाव पद्धति पे भरोसा कम है, एक जनता का सरकार पे भरोसा कम है। जनता के अकॉर्डिंग कोई भी दल है वो अगर सत्ता में आता है तो जनता के काम नहीं होगा, इसलिए जनता ने वोटिंग परसेंटेज में कमी दिखाई है। ये हमारे लोकतंत्र के लिए अच्छा संकेत नहीं है। इस प्रकार की बात की गई है पहले आर्टिकल में। ये द हिंदू के फ्रंट पेज में था। उसके बाद में दूसरा आर्टिकल है हमारा, ये नासा का मार्स सैंपल रिटर्न प्रोग्राम से संबंधित है, Indian express का आर्टिकल है। क्यों न्यूज में? न्यूज में इसलिए है कि नासा के प्रिजर्वेंस रोवर जिसका नाम पर्सी है, उसमें दस सौ दस रॉक सैंपल ट्यूब का sample depot on another world बनाया गया है। ये क्या करेगा? ये पृथ्वी पर लौटेगा। दरअसल क्या हुआ था, नासा ने 2020 में मिशन बनाया था। ये मिशन भेजा गया था मार्स पर, यानी कि मंगल पर मिशन भेजा गया था। ये मंगल पे जाके क्या करेगा? ये मंगल पे जाके एक जगह पे उतरा था जिस जगह का नाम है जेजेरो क्रेटर। 2021 में ये मंगल पर लैंड हुआ था, मार्स पर लैंड हुआ था, वहां उस जगह पर उतरा था, उस जगह का नाम है जेजेरो क्रेटर। अब इसमें कुछ और चीजें भी भेजी गई थी, जैसे कि प्रिजर्वर रोवर इसमें भेजा गया था। ये रोवर है ना, एक रोबोटिक एक्सप्लोरर का हिस्सा है। ये वहां पे क्या करेगा, ये मार्स में उतरा ना जिस जगह पर, वहां की जो सॉइल है, ठीक है, वहां के जो कंकड़ पत्थर है उसको इकट्ठा करेगा, एक ट्यूब होगा उसमें इकट्ठा करेगा और वापस पृथ्वी पर लेके आएगा। तो इसे 2040 तक कंप्लीट हो जाएगा, 2014 तक कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि इसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, क्योंकि काफ़ी महंगी टेक्नोलॉजी है और काफ़ी टाइम भी लग सकता है। अब ये वहाँ पे तो अभी तो लैंड किया हुआ मार्स पे और वहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है, वहाँ पे जो भी कंकड़ वगैरह होता है उसे इकट्ठा कर रहा है। कौन? जिसे प्रिजर्वर रोवर कहा जा रहा है। सैंपल के रूप में, ये सैंपल के रूप में इसे इकट्ठा करके लाएगा। अब इसे वापस कैसे आएगा, मतलब वहां पे रह रहा है तो उसे एनर्जी की जरूरत होगी, वो कैसे मिल रही है? तो इसमें रेडियो आइसोटोप का यूज किया जा रहा है। तो रेडियो आइसोटोप से ये एनर्जी ले रहा है। ये कैसे? थर्मो इलेक्ट्रिक जनरेट करता है, प्लूटोनियम इसमें है, इसके माध्यम से थर्मो इलेक्ट्रिक जनरेट करता है और वो एनर्जी लेता है, फिर एनर्जी की सहायता से वापस अर्थ पे आएगा। तो ये पूरा है नासा के मार्स सैंपल रिटर्न प्रोग्राम के द्वारा। नासा ने एक प्रोग्राम भेजा था जो कि मार्स पे गया था, ठीक है, उसके साथ में कुछ और चीजें भेजी गई, जैसे प्रिजर्वर रोवर भेजा गया था जो कि रोबोटिक एक्सप्लोरर का हिस्सा है। कब भेजा गया था? 2020 में भेजा गया था। 21 में ये मार्स के जेजेरो क्रेटर पर उतरा था, वहां जाके मार्स रोवर के रूप में काम किया। इसकी जो साइज के बारे में बात करें मार्स रोवर के साइज के बारे में, तो ये कार के साइज का है और इसका वेट एक हज़ार चौबीस पच्चीस किलोग्राम इसका वेट है। तो वेट आपको याद रखने की जरूरत नहीं, ये कार के साइज का है। वहां जाके क्या करेगा, वहां की सॉइल वगैरह होता है उसके सैंपल को इकट्ठा करेगा और वापस अर्थ पे लेके आएगा। तो ये पूरा नासा का मार्स सैंपल रिटर्न प्रोग्राम, उससे संबंधित हमारा आर्टिकल था। इंग्लिश मीडियम यहाँ से देख सकते हो, नासा का प्रिजर्व रोवर जिसका प्रेसी नाम है, ये सैंपल डिपोट अनदर वर्ल्ड पे वहां जाके करेगा और फिर मार्स से सैंपल लेके इंडिया पे आएगा, 2040 तक कंप्लीट हो जाएगा। तो ये पूरा आर्टिकल इससे संबंधित था। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है इड्राई से संबंधित है। इड्राई यानी कि भारतीय बीमा विनियामक विकास प्राधिकरण, Indian Insurance Regulatory and Development Authority of India, IRDAI इसका नाम है। क्यों सुर्खियों में? सुर्खियों में इसलिए है कि इड्राई ने अपनी 25वीं वर्षगांठ सेलिब्रेट की गई है, यानी इसे 25 साल पूरे हो चुके थे, इसलिए ये सुर्खियों में। इड्राई के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसकी उत्पत्ति यानी ओरिजिन कब हुआ था, कब इसे बनाया गया था? इसकी उत्पत्ति हुई थी 1999, 1999 में। उन्नीस सौ निन्यानवे में एक एक्ट लाया गया था, बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण अधिनियम बनाया गया था। इसका मतलब ये अधिनियम आपको पता होना चाहिए, और अधिनियम के माध्यम से बनाया गया, इसका मतलब ये एक वैधानिक निकाय है, क्योंकि एक्ट के द्वारा बनाई गई तो ये एक स्टेचरी बॉडी है, वैधानिक यानी स्टेचरी बॉडी है, ठीक है। तो कौन से एक्ट के द्वारा बनाई गई? बीमा विनियामक विकास प्राधिकरण अधिनियम 1999 है, 1999 का एक्ट है, उसके द्वारा इसे बनाया गया था और इसकी स्थापना 2000 में हुई थी। ये एक्ट 1999 का मतलब 1999 का ये एक्ट है और 2000 में इसे स्थापित किया गया था। ये एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है, यानी कि स्वायत्त संस्था है, ऑटोनोमस बॉडी है, स्वायत्त संस्था के रूप में कार्य करता है। कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? ये फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। पहले स्थापना कब की गई थी? 1999 में। कौन से एक्ट के तहत इसकी स्थापना की गई? बीमा विनियामक विकास प्राधिकरण अधिनियम 1999 के तहत इसकी स्थापना की गई, दूसरा पॉइंट। तीसरा, कौन सी समिति की सिफारिशों पर इसकी स्थापना की गई थी? मल्होत्रा समिति की सिफारिशों पर इसकी स्थापना की गई थी, तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट क्या है? चौथा पॉइंट, ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, ये चौथा पॉइंट था। पांचवा पॉइंट, इसका उद्देश्य क्या है? बीमा है ना, उससे संबंधित कोई क्लेम आ गया है, कुछ विवाद हो गया तो उसका निपटान करना, मतलब बीमा से संबंधित कोई विवाद आ गया, निपटान है, उसके लिए निपटान करने का कार्य करता है, ठीक है। अब इसके कर्तव्य कार्य क्या क्या करेगा? जो बीमा है, इंश्योरेंस कंपनियां है, उनको रजिस्टर करेगा, उनको सर्टिफिकेट देगा, पहला ये कार्य। दूसरा, उनके हितों के इंटरेस्ट की रक्षा करेगा। तीसरा, उनके विवादों संबंधी जो निर्णय है वो लेने का काम करेगा। तो ये कुछ इसके कार्य थे। अभी तक इसने क्या किया है? अभी तक एक तो बीमा तक पहुंच, जिसे इंश्योरेंस पेनिट्रेशन कहा जाता है, बीमा संवर्धित कहा जाता है, उसे बढ़ाने में योगदान दिया है। 2% से 4% तक बढ़ गए हो गया, तो पहला फायदा इसने ये दिया। इंश्योरेंस पेनिट्रेशन क्या होता है? इंश्योरेंस पेनिट्रेशन क्या होता है? जीडीपी में इंश्योरेंस का परसेंटेज कितना है, कितने लोगों ने इंश्योरेंस किया है, वो बताता है इंश्योरेंस पेनिट्रेशन के बारे में। फिर बीमा घनत्व, इंश्योरेंस डेंसिटी, ये क्या होता है? ये कितने लोगों के पास में, पूरी जो जनसंख्या है उसमें कितने लोगों के पास में इंश्योरेंस कवर है, प्रति व्यक्ति इंश्योरेंस प्रीमियम कितना है, वो दर्शाता है बीमा घनत्व। तो इसमें भी बढ़ोतरी करने में हेल्प की है किसने? इड्राई ने।
अब इसने रोजगार अवसरों की की बात है, फिर इंश्योरेंस के क्षेत्र में डिजिटलाइजेशन को प्रमोट किया है, ठीक है, तकनीकी को प्रमोट किया है, ई के वाई सी है, पेपरलेस नीति, इन सबको भी अपनाया। फिर इन्होंने कुछ पहल की, जैसे कि एकीकृत शिकायत निर्माण प्रणाली इन्होंने अपनाई है, सरल बीमा योजना है। अब सरल बीमा में क्या होता है, एक प्रकार की इंश्योरेंस पॉलिसी होगी जिसमें सारी बेसिक डिटेल होगी, फिर सारी जो भी कोई भी कंपनी होगी, जैसे आईसीआईसी का बीमा है, एसबीआई का है, तो सारी इसके अकॉर्डिंग चलेगी, तो वो भी इसने किया है। पेंशन है वो सरल हो, तत्कालिक हो, बीमा सुगम हो, ये सारी जो है ना वो इड्राई के द्वारा ही प्रोग्राम चले गए थे। तो बीमा सुगम एक पोर्टल है, ठीक है, इसके माध्यम से आप कुछ भी कंप्लेन कर सकते हो। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था इड्राई से संबंधित। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो क्रोएशिया के बारे में। तो न्यूज में क्यों ये हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, हमारे लोकेशन इसकी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्रोएशिया लोकेटेड कहाँ पर है, ये रही क्रोएशिया की लोकेशन, ठीक है, कहाँ पर है ये यूरोप में है, ईस्टर्न यूरोप में, ये साउथ ईस्टर्न यूरोप में। कौन कौन से नेबर कंट्री, बाउंड्री किस किस से लगती है, स्लोवेनिया है, ठीक है, हंगरी है, सर्बिया है, बोस्निया है, इनसे बाउंड्री लगती है, और एड्रियाटिक सी से बाउंड्री लगती है। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। दूसरा कैपिटल कहाँ पर है इसकी, ये रही इसकी कैपिटल जर्गरे इसकी कैपिटल है। तो कैपिटल के बारे में भी आपको आइडिया होना चाहिए, कौन सी लैंग्वेज है, ये सारी चीजें आपको पता नहीं होनी चाहिए, मतलब ये नहीं पूछ रहा यूपीएससी। बाकी इसकी नेबर कंट्री के बारे में बाउंड्री किस किस से लगती है, कौन सा सी है, ये थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो किन के बारे में, वो है जयंत मूर्ति जी के बारे में। तो ये पर्सन इन न्यूज से संबंधित इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जयंत मूर्ति जी क्यों न्यूज में, Indian sorry international astronomical union है, उनके द्वारा इनके नाम पर, जयंत मूर्ति जी के नाम पर एक जो एक्स ग्रह होता है जिसे क्षुद्र ग्रह कहा जाता है, उनका नाम रखा गया है। क्षुद्र ग्रह कौन सा था, क्षुद्र ग्रह जिसका नाम था X two nine six, X दो सौ छियानवे जिसका नाम था। अब इसका नाम बदल के इक्कीस अट्ठावन चौरासी जय मूर्ति इसका नाम रख दिया, जयंती मूर्ति इसका नाम रख दिया गया। यानी कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन द्वारा नासा के में एक काम करने वाले, नासा में ये काम करते थे जयंत मूर्ति, तो नासा के सहयोग से इनका जो नाम है ना एक क्षुद्र ग्रह के नाम पे रख दिया। पहला क्षुद्र ग्रह का नाम क्या था, ई एक्स टू नाइन सिक्स नाम था। बाद में इसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया, इक्कीस अट्ठावन चौरासी जयंत मूर्ति इसका नाम रख दिया गया क्षुद्र ग्रह का नाम। तो जयंत मूर्ति जी के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, जयंत मूर्ति जी का नाम रख दिया गया क्षुद्र ग्रह के नाम पर। किसने रखा, ए आई ए यू ने, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने रखा है। बाकी इसके बारे में डिटेल दी गई, वो आपको याद रखने की जरूरत नहीं, इन्होंने क्या क्या कार्य किया वो याद रखने की आवश्यकता नहीं है, इतना डिटेल में पूछने का नहीं यूपीएस यूपीएससी। फिर इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन, इसकी स्थापना 1919 में हुई थी। ये एक एनजीओ है, ठीक है, गवर्नमेंट की बॉडी नहीं है, एनजीओ है, नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। कार्य क्या करती है, एस्ट्रोनॉमी से संबंधित ऑल एस्पेक्ट होते हैं उनको कवर करने का कार्य करता है। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका, पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है। तो ये आई ए यू के बारे में था। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो हमने देख ही लिया है, 102 सीटों पर वोट हुए थे, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। फिर माजुली द्वीप के बारे में, माजुली आइलैंड के बारे में, कहाँ पर ये लोकेटेड है, ये लोकेटेड है ये रहा असम, यहाँ पर एक रिवर आती कौन सी, ब्रह्मपुत्र, यहाँ पर ये लोकेटेड है माजुली आइलैंड। माजुली आइलैंड है ना सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है, मतलब रिवर पे जितने भी आइलैंड है उनमें सबसे बड़ा आइलैंड है वो कौन सा, माजुली आइलैंड है। मतलब माजुली, माजुली द्वीप है भारत का सबसे बड़ा नदीय द्वीप है और ये दुनिया का भी सबसे बड़ा नदीय द्वीप है। ये एक जिला भी घोषित कर दिया गया है, तो भारत का पहला जिला है जो कि द्वीप है उसको जिला घोषित कर दिया है। कितने किलोमीटर में फैला हुआ, तीन सौ बावन किलोमीटर में फैला हुआ है। तो थोड़े बहुत इसके बारे में आइडिया होना चाहिए कहाँ पर लोकेटेड है, कौन सी रिवर पर है, तो ये ब्रह्मपुत्र रिवर पर लोकेटेड है। तो ये रही इसकी लोकेशन, ठीक है। ये चीज़ें थोड़े बहुत आपको आइडिया होना चाहिए। फिर इसके बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए और ये ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में भी आपको आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो नेस्ले कंपनी के बारे में है। तो अभी क्या हुआ था, नेस्ले कंपनी ने जो ये इसके प्रोडक्ट आते हैं ना वो अलग अलग देशों में ये बेचता है। अब इसके यूके, यूएस, मतलब यूरोप और यूके में जो यूएस में जो भी प्रोडक्ट बेचता है ना उसमें है ना शुगर का कंटेंट कम होता है, बट जो इंडिया है और साउथ एशिया के जो देश है वहां पर ये बेचता है तो वहां पर शुगर का कंटेंट ज़्यादा होता है। ये देख लो, Nestle doesn't have sugar add baby food in UK USA, but India उनमें बेचता है तो इसमें शुगर एक्स्ट्रा ऐड कर लेता है, जिसकी वजह से क्या होता है इसके साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा देखने को मिले। इससे संबंधित आर्टिकल है। तो इसमें बेसिक डिटेल बहुत ज़्यादा दे रखी है, इसमें रिपोर्ट की गई है, बाद में उनका क्या कहना है। तो इतना देखो यूपीएससी में ना तो प्रीलिम में क्वेश्चन बनेगा डायरेक्ट नेस्ले पे, ना मेंस में क्वेश्चन बनेगा। केस स्टडी बन सकती है किस प्रकार से है ना भेदभाव चलता है, इनकी डबल स्टैंडर्ड किस प्रकार से है, वो केस स्टडी बन सकती है। तो उसमें कुछ पॉइंट आप यूज कर सकते हो, बाकी स्पेसिफिक क्वेश्चन बनता है नेस्ले पे वो नहीं है, स्पेसिफिक क्वेश्चन नहीं बनेगा। इसके एग्जाम्पल यूज कर सकते हो कि किस प्रकार जो ग्लोबलाइजेशन है, ठीक है, वैश्वीकरण है, उसका साइड इफेक्ट है वो अपने जो देश है, डेवलपिंग कंट्री है, जो लीस्ट डेवलप कंट्री उन पर पड़ता है। बड़ी बड़ी कंपनियां होती है वो किस प्रकार से डेवलपिंग कंट्री और लीस्ट डेवलप कंट्री में भेदभाव करती है। डेवलप कंट्री को वो अच्छा ट्रीट करती है, इतना जो डेवलपिंग कंट्री को अच्छे से ट्रीट नहीं करती, उनके साथ भेदभाव करती है, इनका डबल स्टैंडर्ड है वो सामने आया। तो ये चीज़ें सारी देखने को मिली थी इस नेस्ले की केस स्टडी से। तो थोड़ा बहुत है इसमें ये देख सकते हो, बाकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, एज ए एग्जाम्पल काम आ सकता है, ठीक है जी। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है ये भी पर्सन इन न्यूज से संबंधित है। क्या नाम है इनका? इनका नाम है एडमिरल त्रिपाठी जी, ठीक है, दिनेश कुमार त्रिपाठी जी। ये क्या थे? ये वाइस एडमिरल थे, भारत के नौसेना के वाइस एडमिरल थे। अभी इनको अपॉइंट किया गया है एडमिरल के रूप में अपॉइंट किया गया, तो इनसे संबंधित ये न्यूज है। तो किनको अपॉइंट किया गया? दिनेश कुमार त्रिपाठी जी, ये नौसेना के चीफ जो प्रमुख होते हैं उनके रूप में इनको नियुक्त किया गया। पहले क्या उप प्रमुख थे, यानी कि वाइस एडमिरल थे, अब इनको अपॉइंट करके एडमिरल घोषित कर दिया गया, यानी कि प्रमुख घोषित कर दिया गया, ठीक है जी। ये इनके बारे में डिटेल दे रखी है। तीस अप्रैल को ये अपना पदभार संभालेंगे। करियर के बाद में इन्होंने क्या क्या किया था, एजुकेशन कहाँ थी, तो इतने डिटेल में जा, जाने की जरूरत है नहीं। आपको इनके बारे में पता होना चाहिए कि वाइस एडमिरल कौन थे और अभी एडमिरल किसको घोषित किया गया। तो वाइस एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी जी थे, जिनको अभी एडमिरल यानी कि प्रमुख घोषित कर दिया गया नौसेना का। थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर।
नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो इजराइल ईरान इनके रिलेशन संबंधित है और उसमें यूएस यूएस की क्या डील है उससे संबंधित है। बट ये सारी चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट आई सेट का हमारे लिए एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आई सेट क्या है? आई सेट जिसकी फुल फॉर्म है initiative for critical and emerging technology, ये आई सेट है। दरअसल क्या हुआ था, यूएस और इंडिया के मध्य एक समझौता हुआ था। इस समझौते में क्या होता, यूएस और इंडिया ने कई सारी जो उभरती प्रौद्योगिकी है, उभरती टेक्नोलॉजी है, उसमें वो पहल करेंगे, वार्तालाप करेंगे और उसमें आगे और चीजें की जाएगी। तो क्या हुआ था, कब ये अपनाई गई थी? ये प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा और राष्ट्रपति बाइडन के द्वारा 2022 में टोक्यो में जब क्वाड की बैठक हुई थी उसमें इस तौर अपनाया गया था। इसमें क्या होगा, रणनीतिक साझेदारी होगी, किन क्षेत्र में होगी, प्रौद्योगिकी क्षेत्र में, रक्षा के क्षेत्र में, कई सारी क्षेत्रों में ये सारी चीजें होगी। इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, क्वांटम कंप्यूटिंग है, अर्धचालक है, वायरलेस दूरसंचार है, इन सारे क्षेत्रों में ये टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाया जाएगा। ये देख लो इस प्रकार के एरिया क्या क्या है, एआई है, क्वांटम कंप्यूटिंग है, सेमीकंडक्टर है, वायरलेस टेक्नोलॉजी, इन सारे क्षेत्र में होगा। ऑब्जेक्टिव क्या है, कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी। सप्लाई चेन है, जैसे कि ये जो होता है ना सेमीकंडक्टर, इनकी सप्लाई चेन हमेशा कमी बनी रहती है, चाइना पर निर्भर ज्यादा है, तो इसकी सप्लाई चेन को प्रमोट किया जाएगा, इसे बढ़ावा दिया जाएगा। एड्रेस किया जाएगा ऐसी प्रॉब्लम से, एक्सपोर्ट से संबंधित प्रॉब्लम है, इन सारी जो प्रॉब्लम है उनमें एड्रेस किया जाएगा, उनमें सुधार लाने के काम किया जाएगा और जो कोलाब्रेशन है इन्हें इनहेंस करने के कार्य किए जाएंगे। फिर इसमें डिफेंस के सेक्टर में भी कोऑपरेशन होगा, जैसे कि जॉइंट डेवलपमेंट होगा, इंडेक्स एक्स इनिशिएटिव किया जाएगा, मेगा जेट इंजन डील है वो उनको पूरा किया जाएगा, क्वांटम ये प्रोग्रेस में क्वांटम मैकेनिज्म है, ओपन रेन डायलॉग, इनको कंप्लीट किया जाएगा। तो ये सारी चीजें की जाएगी। अब इसमें कुछ पॉइंट हम देखेंगे जो कि इंडिया यूएस से संबंधित कोई मेंस में क्वेश्चन आ जाए वहां पर आप यूज कर सकते हो। आईआर से संबंधित आपका एक अच्छा टॉपिक है वो कवर हो जाएगा। काफी सारे यहाँ पर आपको पॉइंट मिल जाएंगे जो इंडिया और यूएस के रिलेशन से संबंधित आपको काम आ सकते हैं। तो पहले तो इंडिया और यूएस के संबंधित क्या क्या चीजें हैं, कहां पर इन दोनों के मध्य कोऑपरेटिव हो सकता है, कोऑपरेशन हो सकता है, फोकस के एरिया क्या है, रिसर्च और एनर्जी पार्टनरशिप ये दोनों के मध्य हो सकती है। रक्षा के क्षेत्र में मतलब डिफेंस और औद्योगिक क्षेत्र वहां पर दोनों के मध्य सहयोग है, काफी सारी चीजें रोड मैप तैयार किए गए हैं। फिर सामान्य जो स्टैंडर्ड होते हैं उनके सेक्टर में है। सेमीकंडक्टर जो स्थिति है ना, मतलब सेमीकंडक्टर है उनके लिए चाइना पर ज्यादा निर्भर है, तो इसकी जो आपूर्ति श्रृंखला है, ठीक है, सप्लाई चेन है, उनको मजबूत किया जाता है। इसकी उत्पादन यानी कि उनके प्रोडक्ट की प्रोडक्शन की जो क्षमता है उनको विकसित किया जाता है। कि अंतरिक्ष में जो उड़ान वगैरह भरी जाती है, हमारा नासा और इसरो के मध्य जो सहयोग है उसे बढ़ाया जा सकता है। फाइव जी और सिक्स जी के सेक्टर में इंडिया और यूएस के मध्य में कोऑपरेशन आगे बढ़ रहा है। ओपन रैन नेटवर्क टेक्नोलॉजी है, इन मध्य दोनों के मध्य जो भी दूरसंचार वगैरह है इनके मध्य भी ऑपरेशन बढ़ाया जा रहा है। अब ये टाइमलाइन देख लो इंडिया और यूएस के मध्य किस प्रकार से रिलेशन चेंज हुए हैं। पहले 1940 तक नाइनटीन फोर्टी में नया नया इंडिया आज़ाद हुआ, उस टाइम में जो यूएसए के रिश्ते थे ना वो पाकिस्तान और चाइना के साथ अच्छे थे। उस टाइम इंडिया के साथ में रिलेशन इतने अच्छे थे नहीं, क्योंकि इंडिया है वो यूएसएसआर के करीब था और इन दोनों के मध्य कोल्ड वार थी। तो ये देख लो यहाँ पर पीएम मीट किए थे पहली बार, ज़्यादा फॉर्मल रिलेशन थे नहीं, पहली बार है 1960 में ये यहाँ पर इंडिया पे आए थे, मार्टिन लूथर है। फिर यहाँ पे देख लो ज़्यादातर है ना इस टाइम में इंडिया से इन्हें दूरी थी, पर यहाँ पर हमने टेस्ट कर लिया था न्यूक्लियर, ठीक है, पोखरण में टेस्ट किया था, इसलिए इन्होंने यूएस ने हमारे पर बैन भी लगाया था, सैंक्शंस भी लगा दिए थे। तो यहाँ पर हमारे रिश्ते अच्छे नहीं थे। फिर धीरे धीरे चाइना का इमरजेंस होने लगा और यूएसए का है वो इंडिया के साथ में रिश्ते अच्छे होने लगे। 1991 में इंडिया ने एलपीजी रिफॉर्म लेके आया था, यूएसएसआर का डी डिसइंटीग्रेशन हो गया था, मतलब विघटन हो चुका था। तो उसके बाद में है ना यूएसए के रिश्ते इंडिया के साथ में धीरे धीरे अच्छे होने लगे, इनके साथ में रिश्ते वो मजबूत होने लगे थे। तो यहाँ पर ये देख लो अलग अलग डील साइन हुई थी। यहाँ पर यूएसए ने इंडिया को स्ट्रेटेजिक डायलॉग पार्टनर घोषित कर दिया था। फिर न्यू दिल्ली में साइबर सिक्योरिटी को प्रमोट करने के लिए इनिशिएटिव लिया गया था और defence partner, major defence partner है वो इंडिया को घोषित किया गया था और किसी देश को नहीं है। यूएसए के अकॉर्डिंग इंडिया है वो यूएसए का मेजर डिफेंस पार्टनर है। फिर टू प्लस टू डायलॉग हुई थी, तो ये कोसमासा डायलॉग हुई, ये सारी चीज़ें वो आयोजित होने लगी, तो इन दोनों के मध्य समझौता और बढ़ने लगा। यहाँ पे ये देख लो मिलिट्री एग्रीमेंट हुई, जैसे कि जोम्सिया एग्रीमेंट हुआ था जो कि सैन्य सूचना से इंफॉर्मेशन दी जाएगी, एक देश से दूसरे देश को इन्फॉर्मेशन देगा, 2002 में ये साइन किया गया था। उसके बाद में लिमो यानी कि लॉजिस्टिक एक्सचेंज एग्रीमेंट हुआ था 2016 में, लिमो एग्रीमेंट हुआ था। तो ये भी आप लिख सकते हो मेंस में कि कौन कौन से एग्रीमेंट है, कि कौन कौन से कॉर्पोरेशन के रीजन है और डिफेंस के सेक्टर में कौन कौन से कॉर्पोरेशन हुए हैं। तो जिमुआ है, लिमुआ है, फिर कोमकासा है। कोमकासा किससे संबंधित था? ये दूरसंचार है, सुरक्षा, इनसे संबंधित है, 2018 में हुआ था। फिर बेका एग्रीमेंट है, basic exchange and cooperation agreement है, 2020 में हुआ था। तो इस प्रकार से कई सारे एग्रीमेंट है दोनों के मध्य हो चुके हैं। कुछ एक्सरसाइज भी दोनों के मध्य होती है, जैसे कि टाइगर ट्रंप, ट्रंप के नाम से याद रखना कि इंडिया और यूएस के नेवी के बीच में होती है। फिर वज्र प्रहार, ये भी इंडिया और यूएस के बीच में आर्म फोर्सेस की होती है। युद्ध अभ्यास है, सबसे बड़ा ये अभ्यास होता है इंडिया और यूएस के बीच में। कोप का होता है, इंडिया एयरफोर्स के मध्य होता है। मालाबार जो कि क्वाड की एक्सरसाइज है, जिसमें यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया के साथ में एक्सरसाइज करते हैं। तो काफी सारी सैन्य क्षेत्र में भी इन दोनों के मध्य समझौता है। तो ये कुछ कोऑपरेशन के एग्रीमेंट थे। ये देख लो जिमो एग्रीमेंट है, कोमकासा है, लिमुआ एग्रीमेंट, बेका एग्रीमेंट है, ये सारे इंडिया और यूएसए के मध्य हुए थे। फिर ट्रेड देख लो, हमारा यूएसए के साथ में अच्छा खासा ट्रेड होता है। तो इंडिया हमेशा है ना यूएसए के साथ में सरप्लस है, मतलब इंडिया एक्सपोर्ट ज्यादा करता है, इंपोर्ट कम करता है यूएसए की ओर। ये देख लो अभी तक देखो यहाँ तक ये हमारा इतना एक्सपोर्ट है, उसमें इंपोर्ट हम कम करते हैं, एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हैं। तो बैलेंस ट्रेड की बात करोगे, बैलेंस ट्रेड की, तो उसमें इंडिया है वो प्लस में आएगा, यूएसए माइनस में आएगा, क्योंकि यूएसए हमसे इंपोर्ट ज़्यादा करता है, एक्सपोर्ट हमें कम करता है। तो ये थोड़ा बहुत इनके बारे में भी आप देख सकते हो। फिर इन हाई लेवल डायलॉग भी होते हैं, कौन कौन से डायलॉग होते हैं, संवाद होते हैं, टू प्लस टू डायलॉग होता है, ये मिनिस्ट्री लेवल पर, मंत्री लेवल पर ही डायलॉग होता है। हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर है वो और जो भी फॉरेन मिनिस्टर है वो दोनों भाग लेते हैं। फिर वाणिज्य संवाद होता है, फिर आर्थिक और वित्तीय भागीदारी होती है, व्यापार नीति की होती बात होती है, फिर होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग होता है, ऊर्जा से संबंधित भी डायलॉग होता है, साइबर साइबर सुरक्षा से संबंधित भी हमारे के मध्य और सहयोग भी बढ़ चुका है और डायलॉग कई हो चुके हैं। तो काफ़ी सारे डायलॉग इन दोनों के मध्य हुए हैं। ये मेंस में सारे पॉइंट आपके काम आ सकते हैं। कुछ ये डायलॉग है ये भी आप प्रीलिम में भी काम आ सकते हैं। ये क्वेश्चन भी दे रखा किस प्रकार से क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है जी, ये दोनों यूएस और इंडिया से संबंधित हमारा आर्टिकल था। नेक्स्ट जो आर्टिकल है डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है। ये आर्टिकल किससे बारे में बात करता है? ये एक लेक के बारे में बात करता है, वीरनम लेक के बारे में। तो इसका पानी है वो सोख रहा है। ऐसे जो लेक वगैरह हो जिनका पानी कम हो रहा, यूपीएससी के फेवरेट हो जाते हैं, यूपीएससी इन पे क्वेश्चन पूछता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं वीरनम लेक के बारे में। सबसे पहले ये कहाँ पर है वीरानम लेक? ये लेक है तमिलनाडु में। ठीक है, अब यहाँ पे इसका मैप देख लो, यहाँ पर ये लोकेटेड है वीरनम, ये चेन्नई है और यहाँ पर ये लोकेटेड है वीरनम लेक। कहाँ, कौन से राज्य में? ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। तो इसके बारे में कुछ चीजें पहले तो इसका लोकेशन पता होना चाहिए। ठीक है, इसे वीर नारायणपुरम लेक भी कहा जाता है। ठीक है, वीरनम लेक नाम, नाम से भी जानी जाती है। तमिलनाडु में लोकेटेड है, चेन्नई से 235 किलोमीटर है। ठीक है, कौन सी शताब्दी में बनाई गई थी? इसे टेंथ सेंचुरी में बनाई गई थी। चोल सम्राट थे उनके द्वारा बनाई गई थी। और किस सम्राट ने बनाया था चोलों में? राज द्वितीय नाम के जो चोल सम्राट थे उनके द्वारा बनाई गई थी। कौन सी रिवर पर है? वाडावरू रिवर है, उस पर ये लोकेटेड है। ठीक है, कौन सी रिवर पर लोकेटेड है? वाडावरू रिवर पर लोकेटेड है। यहाँ पर एक डैम भी है जिसका नाम है मेटूरू डैम। तो इसके बारे में कुछ पॉइंट पता होना चाहिए। सबसे पहले लेक का नाम क्या है? वीरानम लेक। लेक का नाम आपको पता होना चाहिए। कौन से राज्य में? तमिलनाडु राज्य में। ये एक मैन मेड लेक है, यानी कि मानव द्वारा हाथों से बनाई गई है। दसवीं शताब्दी में ग्रेटर चोलों के द्वारा बनाई गई थी, राज राजित्य द्वारा इसे बनाया गया था। कौन सी रिवर पे बनाया गया था इसे? इसे बनाया गया था कोलेरू रिवर पर। ये वडारू रिवर है, यहाँ पर बनाया गया था। और मेटेरू इस पे बांध लोकेटेड है। तो ये थोड़ा बहुत इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। ये सूखी रहती है अधिकांश टाइम में, यहाँ पे इसमें पानी रहता नहीं है। ठीक है, तो कुछ पॉइंट इसके बारे में पता होना चाहिए। ये लोकेशन भी हम देख चुके हैं। ठीक है जी, अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की। कुछ लेक के संबंधित और पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए, ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहले सबसे बड़ी मीठे पानी की फ्रेश वाटर की लेक कौन सी सबसे बड़ी? वो है वुल्लर है जम्मू कश्मीर की। खारे पानी की है ना, सॉल्टी वाटर की सबसे बड़ी लेक वो चिल्का उड़ीसा की। फिर ऊंची झील कौन सी सबकी? चोलामू है सिक्किम की। फिर सबसे लंबी झील वेम्बनाड है केरल की। फिर कृत्रिम मतलब हाथों से बनाई हुई सबसे बड़ी झील कौन सी है? वो गोविंद वल्लभ पंत सागर है, वो सबसे बड़ी रिहंद बांध है, वो सबसे बड़ा हाथों से बनाया। और गोविंद वल्लभ बांध में जो ढेबर झील है वो सेकंड नंबर पे आती है। ये ढेबर झील कहाँ पर है? ये राजस्थान के उदयपुर में, ये सेकंड नंबर पे आती है। तो कुछ पॉइंट इसके बारे में भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो कोलेजन सिस्टम के बारे में। अब इसमें कवच है ना, ये इंपॉर्टेंट हो जाए, कवच टेक्नोलॉजी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो क्या है कवच टेक्नोलॉजी? सबसे पहले कवच टेक्नोलॉजी को किसने बनाया? ये इंडियन रेलवे के द्वारा बनाया गया। इसमें क्या होता है, ये देखो एक रेल इधर से आ रही है, एक रेल इधर से आ रही है, इसमें ये सिस्टम इंस्टॉल किया जाएगा। इसमें क्या होता है, एक होता है जीपीएस होता है, ये देखो ये जीपीएस लिखा हुआ, और ये सिस्टम क्या है, ये रेडियो एंटीना है। तो ये जीपीएस, ये रेडियो एंटीना, दोनों ट्रेनों में, सारी ट्रेन में लगा होगा। अब ये क्या करेगा, रेडियो जो भी है ना रेडियो वाला, ये एंटीना को भेजेगा, संदेश भेजेगा, ये भी एंटीना को संदेश भेजेगा। अब ये संदेश कहाँ से हो जाए, ये संदेश जीपीएस को ट्रैक करेगा, जीपीएस को ट्रैक करके यहाँ पर नजदीक जो भी रेलवे का क्वार्टर वगैरह वहां पे जाएगा। अब ये बत्तियां होती ना, ठीक है, अब दो ट्रेनें सामने सामने आ रही है, इनमें एक जीपीएस लगा है, एक लगा है रेडियो एंटीना, दोनों ट्रेन में एक जीपीएस है, एक रेडियो एंटीना है। ये संदेश भेजने का काम करते हैं। यहाँ पर ये रेड बत्तियां लगी हुई है। अब एक ट्रेन इधर से आ रही है, एक ट्रेन इधर से आ रही है। जब ये ट्रेन है ना इसको क्रॉस करेगी, मतलब रेड बत्ती है उसके बावजूद भी इसको अगर क्रॉस करती है तो ये सिग्नल किसको भेजा जाएगा, ये जीपीएस के माध्यम से रेडियो एंटीना को भेजा जाएगा और जीपीएस को भी भेजा जाएगा। फिर ये संदेश है ना वापस रिफ्लेक्ट होकर किस पे आएगा, ये ट्रेन में आएगा और ट्रेन ऑटोमेटिकली रुक जाएगी। मतलब क्या होगा, दो ट्रेनें सामने सामने आ रही है, इनमें एक रेडियो एंटीना होगा, एक जीपीएस लगा होगा, दोनों में भी। अब ये संदेश भेजने का काम करेंगे, इनके बीच में बत्तियां हैं, जब ये बत्तियों को क्रॉस करेगी, वैसे तो अगर नहीं जाएगा, पर अगर बत्तियों को क्रॉस करेगी, दोनों ट्रेन एक सेम टू सेम आ रही है, तो ये क्या करेगा, ये संदेश एक दूसरे को भेज देगा कि मैं भी इसी, ये ट्रेन भी इसी रास्ते आ रही है, ये ट्रेन भी इसी रास्ते आ रही है, तो संदेश भेज देगा, जिसके माध्यम से क्या होगा, ऑटोमेटिकली ट्रेन में सिस्टम इंस्टॉल होगा, जिसके माध्यम से ये रुक जाएगी। मतलब ये उधर से आती हुई रुक जाएगी, ये उधर से आती हुई रुक जाएगी, जिसके कारण एक्सीडेंट को बचाया जा सकता है। मतलब इसके माध्यम से एक्सीडेंट बचाया जा सकता है। इसमें अगर आगे धुंध वगैरह कोहरा दिखाई नहीं दे रहा है तो इसमें एक ऐसी एलईडी भी इंस्टॉल की गई तो स्क्रीन होगी जिसके माध्यम से आपकी ऐसी मौसम में भी आपको दिखाई देगा। मतलब आगे जो भी ड्राइवर बैठा रहेगा उसको सारी चीज़ें दिखाई देगी, आगे धुंध है तो भी। तो ये लोको टू लोको कॉन्टेक्ट होता है, इसमें जो ड्राइवर होता है उसको इसमें कंट्रोल करती है, कॉन्टेक्ट होता है, ऑटोमेटिकली रूप से भी रुक जाती है। ये पूरा जीपीएस बेस होगा और रेडियो एंटीना बेस होगा, इस प्रकार से ये काम करेगा। मतलब यहाँ से सिग्नल भेजेगा, यहाँ से सिग्नल भेजेगा और ऑटोमेटिकली ये रुक जाएगी। इस प्रकार से ये पूरा प्रोसेस काम करने। यहाँ पर ये स्टेशन है, ठीक है, ट्रेन का, और ये पूरा सिग्नल देगा, ये सिग्नल इसको देगा, अगर इसको रेड लाइट को क्रॉस करेगा तो ये ऑटोमेटिक रूप से रुक जाएगी। ये पूरा सिस्टम है। वो किसके अंतर्गत आता था, ये कवच सिस्टम के अंतर्गत आता था। तो कवच एक स्वदेशी प्रणाली यानी कि इंडिजिनस रूप से इसे बनाया गया था, इंडियन रेलवे के द्वारा इसे बनाया गया था, ठीक है। रेलवे मिनिस्ट्री की पहले 2016 से ये काम चल रहा था, अभी इसको फाइनली रेटिफाई कर दिया गया। अच्छे से ये काम कर रहा है, काफ़ी बेनिफिट हो सकता है, आपातकालीन स्थिति में ट्रेन को नियंत्रित करने में काम आएगा। तो ये कवच प्रणाली से संबंधित आपको पता होना चाहिए कवच प्रणाली क्या है और कैसे ये काम करती है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट से संबंधित है। क्या जजमेंट और किससे संबंधित है? ये जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने दी गई थी, ये जजमेंट दी गई है किससे संबंधित, National consumer dispute redressal commission के बारे में। तो जजमेंट क्या है ये तो हमारे लिए ज्यादा काम की नहीं है, ये कमीशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। National consumer dispute redressal commission NCDRC हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखो आपके साथ अगर धोखाधड़ी होती है ना, कोई भी कंज्यूमर होता है, ठीक, उपभोक्ता होता है, उसके साथ अगर धोखाधड़ी होती है तो वो अलग अलग लेवल पे केस कर सकता है। नए एक्ट है ना 2019 का, उसके अकॉर्डिंग अगर आपके साथ धोखाधड़ी होती है तो आप है ना 20 लाख तक की धोखाधड़ी है तो आप डिस्ट्रिक्ट केस है वहां पे जाओगे, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो भी केस है। 20 लाख से 10 करोड़ तक की है तो वहां कहाँ जाओगे आप? स्टेट लेवल पे जाओगे। 20 लाख से 10 करोड़ तक, पहले 1 करोड़ था अब 10 करोड़ है, यहाँ तक स्टेट लेवल पर। फिर एक 10 करोड़ से ऊपर का मैटर है तो आप कहाँ जाओगे? वो दिल्ली में जाओगे, जो सेंट्रल लेवल पर है। इसका नेशनल डिस्प्यूट डिस्प्यूट मतलब national consumer dispute redressal commission, वो सेंट्रल लेवल पे उसमें जाओगे। उसके बाद में आप सुप्रीम कोर्ट में जाओगे। अगर 10 करोड़ से भी बड़ा मामला है तो वो सुप्रीम कोर्ट में जाओगे फाइनली, वो इसके खिलाफ भी सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो। तो ये सिस्टम इसमें होता है। ये जो एन, इसके बारे में राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण अधिनियम एनसीडीआरसी, तो ये एक अर्धन्यायिक यानी कि क्वासी जुडिशियल बॉडी है, यानी कि जुडिशरी तरह भी काम करती है। ये किसी को प्रतिबंध लगा सकती है, सीज करवा सकती है, निर्णय दे सकती है, आदेश दे सकती है। किस अधिनियम के तहत इसे बनाया गया था? इसे अधिनियम था उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 का, 1986 का कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है, उसके तहत इसकी स्थापना की गई थी। और इसकी स्थापना की गई थी 1988 में। एक्ट था 1986 का, 1988 में इसकी स्थापना की गई थी। तो ये एक स्टेचरी यानी कि वैधानिक बॉडी है। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। कार्य क्या करता है? कार्य वही करता है, अगर किसी की शिकायत होती है उसका निपटार करने का काम करता है, और इस प्रकार से विवाद होते उपभोक्ता संबंधी उसे निपटाने का काम करता है। हेडक्वार्टर नई दिल्ली हमने देख लिया। कार्यकाल इसमें जो मेंबर होते हैं कौन कौन कार्य कर सकता है? या तो सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज होगा, या सुप्रीम कोर्ट में अभी कोई कार्यरत जज होगा। पहला तो सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज या कार्यरत जज, या फिर हाई कोर्ट का, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश या फिर रिटायर्ड मुख्य न्यायाधीश, वही इसमें काम कर सकते हैं। या तो सुप्रीम कोर्ट का जज या हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश इसमें काम कर सकते हैं। इससे कम के पोस्ट है वो काम नहीं कर सकते। अगर ये लास्ट है ना सेंट्रल लेवल की, इसके ऊपर आपको कंप्लेन करनी है तो 30 दिनों के भीतर आप सुप्रीम कोर्ट में कंप्लेन कर सकते हो। इसके ऊपर मतलब 10 करोड़ से ऊपर का मामला है, आपने कहाँ कंप्लेन कर दी? एनसीडीआरसी में कंप्लेन कर दी। अगर इसके ऊपर का मामला है तो आप सुप्रीम कोर्ट में 30 दिनों के भीतर आपको कंप्लेन करनी होगी सर्वोच्च न्यायालय में। अगर 30 दिनों के भीतर सर्वोच्च न्यायालय में कंप्लेन नहीं करते हो तो आगे कंप्लेन नहीं की जाएगी। ये इस प्रकार से काम करता है। अब देखो, पहला तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट वो और नया कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, उसमें कुछ डिफरेंस देख लो। तो सबसे पहले इसमें कोई सेपरेट रेगुलेटर नहीं था, बट इसके अंतर्गत consumer central consumer protection authority बनाई गई है जो कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करने का काम करती है। ये एक नई अथॉरिटी है। तो पहला पॉइंट तो याद होना चाहिए, पहले में कोई अलग से सेपरेट बॉडी नहीं थी, नई में अलग से सेपरेट बॉडी है। दूसरा, इसमें कंज्यूमर कोर्ट है। अब इसमें कंज्यूमर कोर्ट के लिए अलग होती है। अब कंज्यूमर कोर्ट में अगर आपके साथ में किसी ऐसी कंपनी ने फ्रॉड किया है जिसका कोई फिजिकल प्रेजेंस नहीं है तो फ्रॉड नहीं का। पहले है ना फिजिकली कंपनियां होती थी, ऑनलाइन कंपनियां वगैरह नहीं होती थी, तो इसमें फिजिकल कंपनी होती तो ही प्रावधान होता था, बट अब इसमें सारी ऑनलाइन हो चाहे फिजिकल हो, सारी इसमें अवेलेबल है। अब इसमें कंज्यूमर के साथ में सिविल कोर्ट का भी है, मतलब ऐसा कंज्यूमर है वो उसके साथ में कोई हार्म हो जाता है किसकी वजह से, मतलब कोई साइड इफेक्ट हो गया तो है ना इसमें प्रोडक्ट की लाइबिलिटी, मतलब आपने कोई चीज़ खाई तो उसकी कंपनी की लाइबिलिटी होगी कि कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करे। तो पहले ये अवेलेबल नहीं था, अब कंज्यूमर की लाइबिलिटी, प्रोडक्ट की लाइबिलिटी वो भी इंश्योर की गई है। पहले मामला क्या था, 20 लाख तक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, 1 करोड़ तक स्टेट और 1 करोड़ से ऊपर है नेशनल। अब है 1 करोड़ तक डिस्ट्रिक्ट, 10 करोड़ तक स्टेट और 10 करोड़ से ऊपर है वो नेशनल। क्यों किया गया? ताकि भीड़ ऊपर कम हो, यहाँ पर भीड़ कम हो, इसलिए यहाँ पे नंबर से उसे बढ़ाया गया है।
यहाँ पर ऑनलाइन के ई कॉमर्स के रूल अवेलेबल है, पहले ई कॉमर्स के रूल नहीं थे, लीगल प्रोविजन नहीं थे, अब लीगल प्रोविजन भी किए गए हैं। तो ये हमारा पूरा जो आर्टिकल था वो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट से संबंधित था और उससे पहले इस बॉडी से संबंधित भी था। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो एफडीआई से संबंधित है। एलोन मस्क इंडिया में आ रहे थे, एफडीआई के कोई नए रूल है उसमें कुछ चेंजिंग की गई, तो एफडीआई के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले एफडीआई होता क्या है? प्रत्यक्ष विदेशी निवेश। कोई भी बाहरी कंपनी है, ठीक है, माना कि एलन मस्क है, उसको भारतीय कंपनी यानी कि जियो में इन्वेस्ट करना है। एक होता है एफपीआई, ठीक है, एक होता है एफडीआई। बाद में डिफरेंस भी देख लेंगे, अभी एफडीआई को समझ लेते हैं। तो अब इस कंपनी को इन्वेस्ट करना है। अब इसमें कुछ कंपनियां होती है उसमें तो ये ऑटोमेटिक रूट से कर सकता है, उनमें कुछ कंपनियां होती है जहां पर इंश्योर नहीं होता, जैसे कि एल्यूमिनियम से मतलब न्यूक्लियर रिएक्टर वगैरह से संबंधित कंपनी नहीं है, या फिर एग्रीकल्चर से संबंधित कंपनी नहीं है, तो वहां पर ये क्या ऑटोमेटिक रूट से एफडीआई ला सकता है। हंड्रेड परसेंट एफडीआई कुछ सेक्टर में अलाउड होती है, कुछ में फिफ्टी नाइन परसेंट है, कुछ में अलग अलग परसेंट ऐसे दे रखा हो, तो आपको आपको परसेंट याद रखने की जरूरत नहीं है। एफडीआई का साफ मतलब होता है बाहर से किसी विदेशी व्यक्ति या कंपनी के द्वारा भारतीय कंपनी में इन्वेस्ट करना, या फिर किसी दूसरे देश की कंपनी द्वारा या व्यक्ति द्वारा तीसरे देश की कंपनी में इन्वेस्ट करना। डायरेक्ट कर सकता है, इनडायरेक्ट भी कर सकता है। इसमें क्या होता है, ज़्यादातर डायरेक्ट की जाते हैं, और इसका जो मुख्य उद्देश्य होता है इसमें उस वो कंपनी है ना जो इन्वेस्ट करेगी वो साथ में बोर्ड में बैठेगी, इस कंपनी की देखरेख करेगी, इसमें जो भी नुकसान होगा फायदा होगा वो भी देखेगी, साथ में अपनी टेक्नोलॉजी है वो भी लेके आएगी, और वो भी जो नॉलेज वगैरह होगी वो सारी ले आएगी। काफ़ी सारी चीज़ें इसमें होगी। दिन प्रति मतलब दिन देर की डे वाइज डे जो भी एक्टिविटी होगी उसमें वो एक्टिविटी में शामिल होगा, उसमें भाग लेगा। तो ये देख लो, एक होता है ऑटोमेटिक रूट, एक होता है गवर्नमेंट का अप्रूवल। तो ऑटोमेटिक रूट क्या होता है, उसमें गवर्नमेंट की अप्रूवल की जरूरत नहीं होती है, गवर्नमेंट अप्रूवल के लिए आपको गवर्नमेंट की अप्रूवल की जरूरत होती है। ये अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग होता है। अब एफडीआई कौन कौन से एक्ट पर निर्भर करती है, जैसे कि कंपनी एक्ट है, सेबी का जो एक्ट है वो सेबी के द्वारा रेगुलेशन होता है, फेमा है, फिर फेरा है, सिविल प्रोसीजर है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, ये सारे जो एक्ट है इनके थ्रू एफडीआई वो रेगुलेट होती है। अब एफडीआई के लिए कौन कौन से क्षेत्र हैं वो प्रतिबंधित है, जैसे कि लॉटरी का सेक्टर है वहां पर एफडीआई है वो अनुमतित नहीं है, लॉटरी वगैरह जो लगती है वहां पर एफडीआई अप्रूवल नहीं है। फिर कसिनो जुआ वगैरह है वहां पर एफडीआई नहीं चलेगी। निधि निगम है वो चीट फंड वगैरह है वहां पर नहीं चलेगी। टीडीआर से संबंधित जो कंपनियां होती है वहां पर नहीं है। तंबाकू वगैरह इससे संबंधित होती है वहां पर एफडीआई अलाउ नहीं है। और एग्रीकल्चर से संबंधित है, परमाणु ऊर्जा है, रेलवे है, इनसे संबंधित एफडीआई अप्रूवल नहीं दिया गया, बिकॉज ये काफ़ी जो सेक्टर है ना ये गवर्नमेंट की अनुमति जरूरी होती, इनमें काफ़ी रिस्की सेक्टर है, तो इसमें एफडीआई नहीं दी जा सकती, नहीं तो बाहरी कंपनी आके नुकसान भी पहुंचा सकती है। तो इसलिए यहाँ पर इस पर प्रतिबंध लगाया गया एफडीआई पे। अब एफडीआई और एफपीआई से संबंधित कुछ डेफिनेशन है। एफडीआई।
लॉन्ग टर्म के लिए होती है, एफडीआई सिस्टमेटिक होती है। एफडीआई के लिए जो भी इसमें एफडीआई डालता है वो यहाँ पर कंपनी का इन्वेस्टर हो जाता है, उसमें काम भी करेगा। ये लॉन्ग टर्म नहीं होती, शॉर्ट टर्म के लिए होती है। ये बॉन्ड और एक्सचेंज के लिए दी जाती है। इसमें जो एक्टिव होता है, मतलब एक्टिव इन्वेस्ट, एफडीआई जो भी इन्वेस्ट लाएगा ना वो यहाँ पर एक्टिवली भाग करेगा, इसमें भाग नहीं लेगा, डे बाय डे में ये भाग नहीं लेगा एफपीआई वाला। ये कुछ टाइम के लिए होता है, इसका प्रमोट होता है। मेन जो उद्देश्य होता है वो लाभ कमाना और भाग जाना, ऐसा ही होता है। ये हाई कंट्रोल होता है, मतलब जो एफडीआई के थ्रू जो इन्वेस्टर आएगा वो उसे कंट्रोल भी करेगा, ये कंट्रोल नहीं करेगा। ये एफिशिएंट होता है, ये कम एफिशिएंट होता है। इसमें फिजिकल एसेट वगैरह जो भी इन्वेस्ट करेगा वो फिजिकल कंपनी में इन्वेस्ट करेगा, जियो में करेगा तो उसकी कहाँ पर ब्रांच है सब कुछ इन्वेस्ट करेगा, पर ये फिजिकल नहीं करेगा, ये खाली किस में करेगा, बॉन्ड है शेयर है उसमें इन्वेस्ट करेगा। इसमें अगर आपको एग्जिट लेना होता है एफडीआई में तो काफ़ी टफ होता है, इसमें ईजी होता है एफडीआई में। अगर एफपीआई आपके पास में पैसे निकालो और भाग जाओ। ट्रांसफर, ट्रांसफर क्या है, टेक्नोलॉजी है, फंड है, ये सब ट्रांसफर किया जाता है। इसमें वाली कैपिटल यानी पैसे दिए जाते हैं, इसमें कैपिटल वगैरह सारा चीज़ें दी जाती है। ये स्टेबल होता है एफडी, ये वॉलेटाइल, आज यहाँ पे भारत में, कल पाकिस्तान में, कल चाइना में, ऐसे भागते फिरते हैं एफपीआई वाले। तो ये दोनों में फर्क होता है, इसके बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए। यूपीएससी इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन भी पूछ चुकी है, तो इसके बारे में आप एक बार देख सकते हो। ये एफडीआई से संबंधित यूपीएससी ने पूछा था कि इससे संबंधित कौन सा है वो सही है। तो इसमें विदेशी संस्थागत निवेशक यानी कि जो इन्वेस्टर होते हैं वो केवल गवर्नमेंट में सिक्योरिटी में करते हैं, तो नहीं गवर्नमेंट ऐसा नहीं है, वो प्राइवेट में भी कर सकते हैं, तो डी गलत हो गया। फिर ये क्या बात करता है, ये ऋण समावेशन की बात करता है, ये डेब्ट की बात करता है। तो एफडीआई वाले हैं ना वो डेब्ट नहीं देते, वो तो पूरा स्ट्रेटेजिकली इन्वेस्ट करती है, तो ये भी गलत हो जाएगा। फिर पहला क्या बात करता है, पहला किसी सूचीबद्ध कंपनी यानी लिस्टेड कंपनी में इन्वेस्ट किया जाता है, तो ये लिस्टेड में भी कर सकते हैं, ये अनलिस्टेड में भी कर सकते हैं, तो बी हमारा आंसर है वो सही हो जाएगा। तो यहाँ पर ये देख दे रखा है आंसर, ये आप देख सकते हो, इसमें लिस्टेड और इन्वेस्ट दोनों में भी दे सकता है। नेक्स्ट भी यूपीएससी ऑलरेडी इस पे क्वेश्चन पूछ चुका है कि इस पे चर्चा करो, एफडीआई से संबंधित इन मुद्दों पे चर्चा करो, ये किस किस पे लागू होता है। अब अनिवासी मतलब भारत का है और बाहर रह रहा है, विदेशी जमा है, देखो नॉन रेजिडेंट एक्सटर्नल डिपॉजिट है वो एफडीआई में शामिल होता है, तो ये नहीं होगा। चौथा हटा दो, चौथा हट गया तो यहाँ पे तीसरा, तीसरा क्या करें, ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट, तो जीडीआर ये कौन शामिल होगा, तो ये नहीं पहला सही हो जाएगा, क्योंकि चौथा हट जाता हमारे पास दो बचते, बट हमारे पहला भी सही है, तो पहला इसमें था तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो इसके बारे में यहाँ पे आंसर दे रखा है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है, सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्णय में कहा है जो वन है ना वो राष्ट्रीय संपत्ति है। कौन सा मामला था, तेलंगाना राज्य बनाम मोहम्मद अब्दुल कासिम विवाद था, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये निर्णय दिया। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है जो हमारी अप्रोच होनी चाहिए वो पारिस्थितिक तंत्र की अप्रोच होनी चाहिए, यानी कि जो हमारा एम होना चाहिए, हमारा उद्देश्य होना चाहिए एनवायरनमेंट को बचाने का, वो इको इकोसेंट्रिक होना चाहिए। हमारा पे कैसे भी करके जो परिस्थिति है उसे बचाने की हमारा अप्रोच होना चाहिए, किस प्रकार से जो परिस्थिति उसे बचाया जाना चाहिए।
पारिस्थितिक तंत्र में क्या होता है, इसमें मान्यता होती है कि मनुष्य है ना वो पृथ्वी के अलग अलग घटक होते हैं, पृथ्वी पर अलग अलग घटक है, तो मनुष्य भी इसका पार्ट है। पृथ्वी पर अलग अलग प्रकार के, मतलब वन भी है, प्राणी भी है, पशु भी है, पक्षी है, तो मनुष्य भी उसका एक पार्ट है और उसको एक पृथ्वी का प्रोटेक्टर नहीं मानना चाहिए, एक संरक्षक नहीं मानना चाहिए, उसकी सीमाओं के भीतर रह के पृथ्वी के लिए काम करना चाहिए। और वित्तीय संपदा है, मतलब जो भी पृथ्वी है, जो उसमें इकोसिस्टम है, उससे बहुत ज़्यादा लाभ हो सकते हैं। अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड का स्टोर करोगे तो इसको बेच के भी आप पैसे कमा सकते हो, जो भी कार्बन क्रेडिट उसको बेच के भी पैसे कमा सकते हो, तो इसकी इकोनॉमिकल वैल्यू भी बहुत ज़्यादा है। आरबीआई की एक रिपोर्ट का भी जिक्र कहा किया गया, इसमें आरबीआई के अकॉर्डिंग है ना, अगर इन्वायरमेंट का लो लॉस होता है ना, इसकी वजह से बहुत बड़ा नुकसान भी उठाया जा सकता है। जीडीपी का भी लॉस पे 2.8% जीडीपी का लॉस आपको उठाना पड़ सकता है। तो काफ़ी सारी इसमें बातें की गई है और सुप्रीम कोर्ट इससे पहले भी जजमेंट दे चुका है, जैसे एमसी मेहता बनाम कमलनाथ विवाद में भी सुप्रीम कोर्ट 21 आर्टिकल आर्टिकल जो 21 है उसमें भी बात की गई थी जो हमारा पर्यावरण का अधिकार है वो फंडामेंटल राइट के तहत आता है। इस प्रकार सुप्रीम कोर्ट पहले भी कई मुद्दों पर इस प्रकार की बातें कर चुका है। तो वन की संरक्षा है, ये इससे संबंधित आता है, फॉरेस्ट है या एनवायरनमेंट से संबंधित एक्ट आता है, कोई भी क्वेश्चन आता है तो उसमें आप ये इन मामलों का जिक्र कर सकते हो। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का जिक्र करोगे तो आपका आंसर और भी अच्छा हो जाएगा। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष के बारे में, national investment and infrastructure fund से संबंधित है। सबसे पहले न्यूज में क्यों है, आई बस नेटवर्क है उसके में इन्वेस्ट किया, इसने 200 मिलियन इन्वेस्ट किया, इसलिए न्यूज में ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं, हमारे लिए national investment infrastructure fund important हो जाता है। इसके बारे में बात करें, इसे 2015 में स्थापित किया गया था, गवर्नमेंट के द्वारा किया गया था। ये सोवरन फंड है, ये वैकल्पिक फंड है, मतलब विकल्प के रूप में काम करेगा। इसमें है ना 59% जो भूमिका है वो केंद्र सरकार की है। कार्य क्या करेगा, कार्य वही करेगा, इसके फंड के माध्यम से हेल्प करने का कार्य किया जाए, भारत के जो इन्वेस्टर है उनकी हेल्प करने का ये कार्य किया जाएगा। इसमें इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर और ग्रोथ और इक्विटी पे फोकस किया जाएगा, इस प्रकार ये कार्य किया जाएगा। तो थोड़ा बहुत आइडिया इसके बारे में पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो है एशियाई जंगली कुत्ते के बारे में, जिसे ढोल भी कहा जाता है। हमने कल देखा था मुदुमलाई टाइगर रिजर्व में ये कुत्ता रहता है, इसमें एक बीमारी है मेगे नामक बीमारी देखी गई जो स्किन से संबंधित होती है, इसलिए न्यूज में इस कुत्ते के बारे में देख लेते हैं। एशियाई जंगली कुत्ते के बारे में सबसे पहले ये कहाँ का देखा जाता है, भारत, कंबोडिया, नेपाल, भूटान में ये देखा जाता है। ठीक है, भारत में कहाँ का होता है, भारत में पूर्वी घाट है, ईस्टर्न है घाट है, वेस्टर्न घाट है, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल, लद्दाख, इन क्षेत्रों में होता है। मांसाहारी होते हैं, भेड़ियों के समान इनका आकार होता है। शिकार कब करते हैं, अंधेरे में ये शिकार करते हैं, रात का टाइम होता है तब ये शिकार करते हैं। लॉस क्या हो रहा है अभी, अभी कई सारे रोग वगैरह है, बीमारी है, उनकी वजह से ये खतरे में आ गए हैं। इनके आईयूसीएन के बारे में बात करें तो आईयूसीएन की ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं और wild life protection act schedule 2 और साइट के अपेंडिक्स 2 में ये आते हैं। तो थोड़ा बहुत इसके बारे में पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो वीरेशलिंगम के बारे में, ये हम पहले भी देख चुके हैं, कुंदुकुरी वीरेशलिंगम के बारे में न्यूज में क्यों अभी इनकी जयंती है, 16 अप्रैल को इनकी जयंती सेलिब्रेट की गई थी, इनकी बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई थी। इनके बारे में बात करें तो 16 अप्रैल 1848 में इनका जन्म हुआ था, उन्नीस सौ सत्ताईस मई उन्नीस सौ उन्नबे में इनकी डेथ हुई थी। ये मद्रास प्रेसिडेंसी जो है ना वहाँ पर जन्म जन्म हुआ था इनका। ये समाज सुधारक थे और लेखक भी थे। ब्रह्म ब्रह्म समाज थी ना, उनसे काफ़ी ये प्रभावित थे। इन्होंने तेलुगु पुनर्जागरण जो आंदोलन थे उनका जनक भी माना जाता है। समाज सुधार के रूप में काम किया, महिलाओं के लिए काम किया, विधवा पुनर्विवाह के लिए भी इन्होंने कई सारे काम किए थे। दहेज प्रथा उसे बंद करने के लिए, दहेज प्रथा को बंद करने के लिए, बाल विवाह को बंद करने के लिए इन्होंने कानूनी लड़ाई भी लड़ाई थी। अठारह में इन्होंने एक स्कूल भी स्थापना की गई थी जिसका नाम था दोलाई सवरम स्कूल थी, इसकी स्थापना की गई थी। इन्होंने एक ब्रह्म मंदिर बनाया था अठारह में, इन्होंने ब्रह्म मंदिर की स्थापना का कार्य किया था। 1908 में, 1908 में इन्होंने हितकारिणी स्कूल की स्थापना की गई थी। इन्होंने एक साहित्य लिखा था जिसका नाम था, उपन्यास था जिसका नाम था राज शिखर चरित्रम। ये तेलुगु साहित्य का पहला उपन्यास माना जाता है, जिनके लेखक यही थे, वीरे सलिंगम जी इनके लेखक थे। तो इनके बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.